Hello everyone, welcome to our YouTube channel keep it simple. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Kotak Mahindra Bank के बारे में। और कल एक पोस्ट मार्केट आवर्स में एक न्यूज आई है कि securities and exchange board of India यानी कि SEBI ने Kotak AMC की आ, कुछ FMP स्कीम्स यानी कि फिक्स्ड मैच्योरिटी प्लान स्कीम्स को छह महीने के लिए Ban कर दिया है और इसके अलावा इनके ऊपर 50 लाख की Penalty भी लगाई है। तो हम जानेंगे कि ये सारा मामला क्या है और क्या इंपैक्ट होगा इसका कोटक महिंद्रा के शेयर प्राइस पे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बैंक का ओवरव्यू लेंगे। तो ये बैंक एंगेज है कमर्शियल बैंकिंग में, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में, स्टॉक ब्रोकिंग में, कार फाइनेंस में, असेट मैनेजमेंट में और लाइफ इंश्योरेंस में, और इसके अलावा भी इनके कुछ और फाइनेंशियल सर्विसेज में छोटे-छोटे बिजनेसेस हैं। मार्केट कैपिटलाइजेशन की अगर हम बात करें तो इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है 3,40,000 करोड़, जो कि इसको बनाता है 12वीं लार्जेस्ट कंपनी इंडिया की। और अगर हम इसके Shareholding पैटर्न को स्टडी करें तो सबसे ज्यादा इसकी Shareholding है फॉरेन इंस्टीट्यूट्स के पास 43%, प्रमोटर के पास 26%, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूट्स और म्यूचुअल फंड के पास रफली 15% के आसपास, और बाकी का हिस्सा रिटेल शेयर होल्डर के पास है जो कि 17% के आसपास बनता है। और अगर हम इसके 3 महीने के Shareholding पैटर्न को स्टडी करें तो फॉरेन इंस्टीट्यूट्स ने अपनी होल्डिंग 1.46% घटाई है, जो कि म्यूचुअल फंड और रिटेल शेयर होल्डर ने खरीदी है। और अगर हम क्विकली अब इसके फाइनेंशियल्स की डिस्कस, Financials डिस्कस करें तो इसकी अगर आप टोटल इनकम देखेंगे जो कि इंटरेस्ट इनकम और अदर इनकम है, ये पिछले क्वार्टर से काफी कम हुई है। और उसका रीजन ये है कि फर्स्ट क्वार्टर यानी कि जून में जो क्वार्टर एंड हुआ उसमें इकोनॉमिक एक्टिविटी डाउन थी कोविड की वजह से। और अगर आप देखें तो पिछले साल भी सेम क्वार्टर में ये इनकम इससे भी कम थी क्योंकि लास्ट ईयर भी फर्स्ट क्वार्टर में लॉकडाउन था और इकोनॉमिक एक्टिविटी काफी डाउन थी। लेकिन उसके बाद जब चीजें नॉर्मल होने लगी तो इसकी आपने देखा होगा कि इनकम लगातार बढ़ी और मार्च में हाईएस्ट थी क्योंकि तब तक कोविड काफी कंट्रोल में था। और अगर हम इसका प्रॉफिट देखें तो प्रॉफिट में भी इस बार कोविड का इम्पैक्ट देखा गया। इसका प्रॉफिट 2519 करोड़ आया इसका, और जबकि पिछले क्वार्टर में ये 3363 करोड़ था। तो काफी मेजर इम्पैक्ट देखा गया। बट अगर हम पिछले साल के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो ये प्रॉफिट उससे बड़ा है। और अगेन क्योंकि वो कंपैरेटिव क्वार्टर है, क्योंकि तब भी लॉकडाउन लगा हुआ था, हालाँकि लास्ट ईयर ज्यादा स्ट्रिक्ट लॉकडाउन था और इस साल थोड़ा सा बेटर था, तो इस बार प्रॉफिट बेटर है डिस्पाइट कि इनके एनपीएज काफी ज्यादा बड़े हैं। अगर आप कंपेयर करें तो ये लगातार बढ़ रहे हैं, जो कि पिछले साल सेम क्वार्टर में 2065 करोड़ के आसपास थे, जो कि अब बढ़कर 3300 करोड़ हो गए हैं। ये डेफिनेटली बैंक के लिए एक चिंता का विषय है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो अब हम डिस्कस करेंगे जो कल मार्केट आवर्स के बाद न्यूज आई कि SEBI ने Kotak AMC के ऊपर कुछ Ban लगाया है और Penalty लगाई है। तो सबसे पहले जानेंगे कि ये न्यूज क्या है। तो SEBI ने यानी कि Securities and Exchange Board of India ने Kotak AMC को छह महीने तक कोई भी नई फिक्स्ड मैच्योरिटी प्लान स्कीम को लॉन्च करने से Ban कर दिया है और, और इनके ऊपर 50 लाख की Penalty लगाई है। इसके अलावा SEBI ने इनको ऑर्डर ये भी दिया है कि इनको पार्शियली इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट और एडवाइजरी फी वापस करनी पड़ेगी इंटरेस्ट के साथ यूनिट होल्डर्स को, अ, छह स्कीम में। तो ये छह स्कीम क्या है हम ये डिस्कस करेंगे, बट ओवरऑल ये है कि एक तो ये कोई भी नई फिक्स्ड मैच्योरिटी प्लान नहीं लॉन्च कर सकते छह महीने के लिए, अ, उसके अलावा इनको 50 लाख की Penalty देनी है और इसके अलावा जो कि छह स्कीम यहाँ पे क्वेश्चन में है उससे रिलेटेड जो भी इन्होंने फीस या मैनेजमेंट चार्जेस कलेक्ट किए थे उनको पार्शियली इंटरेस्ट के साथ यूनिट होल्डर को वापस करना है। तो अब ये स्टोरी क्या है? तो स्टोरी ये है कि ये, ये बात है 2019 की। Kotak AMC के कुछ फिक्स्ड मैच्योरिटी प्लान्स थे यानी कि डेट फंड थे जो कि अप्रैल और मई 2019 के बीच में मैच्योर होने थे। तो आइडियली तो जैसे ही वो मैच्योर होने थे वो पैसा यूनिट होल्डर्स को वापस किया जाना था Kotak AMC के द्वारा, लेकिन Kotak AMC ने उनकी रिडम्पशन यानी कि अप्रैल और मई 2019 में जब वो रिडीम हो जाने चाहिए थे उनका पैसा यूनिट होल्डर को नहीं दिया। तो Kotak AMC ने ये बोला कि भाई हमने पैसा इसलिए नहीं दिया है क्योंकि हमने ये पैसा आगे लगाया था एस्सल ग्रुप की कंपनीज में जो कि सुभाष चंद्रा जी की कंपनी थी, और उसमें उन्होंने डिफॉल्ट कर दिया, उन्होंने हमें पेमेंट नहीं दी, इसलिए हमने आगे यूनिट होल्डर को पेमेंट नहीं दी है। और अल्टीमेटली खैर जाकर उन्होंने सितंबर 2019 में यूनिट होल्डर को पेमेंट कर दी है। तो SEBI का ऑर्डर अब आया है और SEBI ये कह रहा है कि भाई पहली बात तो SEBI का एक रूल है 2008 का कि भाई अगर आपके पास कोई डेट फंड है या क्लोज्ड एंडेड स्कीम है तो जब भी वो मैच्योर हो जाए या उससे पहले आपको यूनिट होल्डर को ये पैसा लौटाना है, आप मैच्योरिटी डेट के बाद, अ, उनको पैसा नहीं लौटा सकते हैं। तो ये उनका रूल है। तो उनके हिसाब से, अ, Kotak AMC ने वायलेशन किया है इसका, उनको टाइम से पैसा लौटा देना चाहिए था। और दूसरा वो ये कह रहे हैं कि हाँ, से-, SEBI ने एक pick pocket, sorry side pocket, एक रूल होता है जो कि अलाउ किया है। उसमें क्या होता है कि अगर कोई डेट फंड है और उसमें आपने कोई बॉन्ड या कोई ऐसी, अ, इन्वेस्टमेंट है जो कि आपको लगता है कि उसकी रेटिंग कम हो गई है या उसके रिकवरी के चांसेस कम है, तो आप अपनी एनएवी को एडजस्ट कर सकते हो।
आ, ऐसा इसलिए किया जाता है कि भाई अगर किसी में डिफॉल्ट होने के चांसेस हैं तो अगर आप उसको अभी एडजस्ट नहीं करते तो आज की डेट में अगर कोई उसको रिडीम करता है उसको तो फायदा हो जाएगा, उसको तो पूरा पैसा मिल जाएगा, लेकिन जो एंड तक या मैच्योरिटी तक वेट करता है या लंबे समय तक वेट करता है और तब तक वो कंपनी डिफॉल्ट कर जाती है जिसकी की उम्मीद थी, तो उनको नुकसान हो जाएगा जो कि होल्ड जो कि यूनिट होल्डर ज्यादा टाइम के लिए पैसा रखते हैं। तो ऐसा, ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए SEBI उनको बोलता है कि आप ऐसी जहाँ पे आपको संभावना हो कि भाई पैसा डूब सकता है या डिफॉल्ट हो सकता है तो आप अपनी एनएवी एडजस्ट कर सकते हैं। इनको बोला जाता है साइड पॉकेट। बट ये चीज अलाउड है सिर्फ अगर ये आपका जब शुरू में जो आपकी डॉक्यूमेंट्स होते हैं स्कीम लॉन्च कर, करते टाइम या जब लोग उसमें इन्वेस्ट करते हैं उसमें स्पेसिफाई किया गया हो। तो ये एक तो स्पेसिफाई नहीं था। दूसरा, अगर आप ऐसा करते भी हैं तो भी आपको SEBI की गाइडलाइंस फॉलो करनी पड़ेंगी। तो SEBI ने माना है कि जो Kotak महिंद्रा का ये एक्ट है कि उन्होंने पैसे होल्ड कर लिए और सितंबर तक वापस नहीं किए, ये तो एक प्रकार का साइड पॉकेट की तरह उन्होंने किया, जो कि ना तो उनके डॉक्यूमेंट में मेंशन था, ना ही इसके बाद उन्होंने SEBI गाइडलाइंस को फॉलो किया। तो इन सब वजहों से उन्होंने उनके ऊपर Penalty और Ban लगाया है। तो ये हो गई ओवरऑल स्टोरी। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब हम, अब सब लोग इंटरेस्टेड होंगे कि भाई इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा शेयर प्राइस में, क्या है बहुत बड़ी चीज है, शेयर प्राइस बहुत बुरी तरह से गिर सकता है इससे। तो मुझे लगता है कि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए और उसका रीजन है, आप इस पेज पे देखेंगे कि ये, ये जो इनके नंबर हैं including their subsidiaries, Kotak Mahindra bank के जो नंबर हैं, Kotak Mahindra Bank का अपना प्रॉफिट आप यहाँ पे देख सकते हैं, और उसके बाद इनकी सब्सिडरीज जैसे कि Kotak महिंद्रा प्राइम जो कि इनके कार इंश्योरेंस में है, Kotak सिक्योरिटीज लिमिटेड, और ये जितनी भी सब्सिडरी हैं उनका प्रॉफिट आप यहाँ देख, देख सकते हैं और टोटल प्रॉफिट ये है। तो Kotak Mahindra AMC का जो कंट्रीब्यूशन है वो सिर्फ तीन परसेंट है। तो Kotak Mahindra AMC सिर्फ तीन परसेंट कंट्रीब्यूट करता है बैंक के ओवरऑल प्रॉफिट में। तो मुझे नहीं लगता कि उनके ऊपर लगी ये penalty overall Kotak Mahindra bank के शेयर प्राइस को बहुत बुरी तरह से इंपैक्ट कर सकती है। और इसके अलावा एक पुराना मामला है, पचास लाख इतने बड़े बैंक के लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स के ऊपर अक्सर आप देखते हैं कि इस टाइप की Penalty और चार्जेस लगते रहते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ है जिससे कि शेयर प्राइस इंपैक्ट होना चाहिए मंडे को या शॉर्ट टर्म में। हालाँकि कुछ न्यूज़ के सेंटीमेंट को लेकर अगर कोई इनिशियल रिएक्शन होता है तो वो मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये बहुत बड़ी चीज़ है जो कि बैंक को इम्पैक्ट करनी चाहिए। इसके अलावा अगर हम देखें जो इनकी अभी लेटेस्ट एनुअल जनरल मीटिंग हुई है, उसमें इनके लीडरशिप ने जो बोला है कि भाई बैंक का साउंड रिस्क मैनेजमेंट है, उनकी कैपिटल एडिक्वेसी रेशो काफ़ी अच्छी है, जो कि इनको ग्रोथ अपॉर्चुनिटी देने के लिए आगे सक्षम बनाता है। और उसके अलावा आप इस पेज पे भी देख सकते हैं कि इनकी सब्सिडरी का प्रॉफिट भी 30 परसेंट आ रहा है। तो यानी कि बैंकिंग सर्विसेज के अलावा भी ये जिन बिजनेसेस में है उन, उनसे भी ये 30 परसेंट या उससे ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, जो कि इनको एक, इनके पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करता है। और इसके अलावा इनके जो भी काफ़ी सारे सब्सिडरीज में जो है वो लो कैपिटल हैं और non credit risk taking businesses हैं, तो ये भी एक अच्छी बात है। हालाँकि अभी जून क्वार्टर में इनके साथ एक थोड़ा सा जो कि अभी इनके प्रॉफिट आपने देखे कि कम हुए, तो उसमें एक कारण ये भी था कि इनकी जो एक सब्सिडरी है Kotak लाइफ इंश्योरेंस, उनके क्लेम थोड़े बढ़ गए क्योंकि काफी लोगों की डेथ हुई थी कोविड की वजह से, जिसकी वजह से कंपनी के कुछ अनप्लान्ड क्लेम बढ़ गए और उसकी वजह से उनका लॉस भी बढ़ा जून क्वार्टर में। तो ये एक बैड न्यूज़ थी, बट अब जैसे कोविड की सिचुएशन इंप्रूव हो रही है तो आगे इसका इम्पैक्ट नहीं होना चाहिए और इनके प्रॉफिट बेटर होने चाहिए। इसके अलावा AMC sorry annual general meeting में उन्होंने ये भी बोला कि वो आगे inorganic growth भी देख रहे हैं। inorganic growth का मतलब है कि या तो वो कोई बिजनेस एक्वायर करेंगे या कोई असेट एक्वायर करेंगे अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, तो वो भी Kotak Mahindra Bank देख रहा है ताकि ये अपना मार्केट शेयर को एक्सपैंड कर पाएं और अपने कस्टमर बेस को बढ़ा पाएं। तो ओवरऑल एक ये स्ट्रॉन्ग बैंक है और अपने पीक जो कि इसका दो हज़ार उनचास के आसपास इसने अपना पीक बनाया था, उससे रफली आज की डेट में 15 परसेंट से ज़्यादा ये नीचे चल रहा है। तो अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन में देखा जाए तो इस बैंक के पास पोटेंशियल है आगे बढ़ने का, और अगर हम ब्रोकरेज हाउस भी देखें तो वो इसको 2000 के आसपास देखते हैं। Ticker Tape के एनालिस्ट की रिपोर्ट भी मैं पढ़ रहा था जो कि इसका प्राइस रफली उन्नीस सौ इकतीस रुपए तक देखते हैं। तो मुझे लगता है कि इसके प्राइस में पोटेंशियल है कि ये 2000 जो कि इसका अपना पीक था दो हज़ार उनचास, वहां तक जाने का पोटेंशियल है। बट अगेन वो मेरी पर्सनल ओपिनियन है, मुझे लगता है कि ये एक अपॉर्चुनिटी है अभी, और अगर ये और गिरता है तो इसको खरीदने की, क्योंकि फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैंक है और आगे इसको ग्रो होना चाहिए। बट अगेन जैसा कि मैं हर वीडियो में डिस्क्लेमर लगाता हूं कि ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है और अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से बात कीजिए, उनसे डिस्कस कीजिए और अपनी और रिसर्च करके ही कोई इन्वेस्टमेंट डिसीजन लीजिए। तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और thanks so much for watching it and God bless you all.